Hello friends, welcome to my channel. आज हम कर रहे हैं हमारा जो चैप्टर है themagicpot की worksheet. ये कंप्लीट worksheet है, इसके अंदर आपको बहुत सारी एक्सरसाइज मिल जाएगी। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है क्योंकि मैंने इसके अंदर जो है सारे ही जो हमारे पॉइंट्स हैं उनको कवर किया है। बहुत डिटेल में आपको समझाने की मैं कोशिश करूँगी और एक्सप्लेन भी करूँगी। देखिए, हर स्कूल में आ, स्कूल में जो भी बच्चों की लगी हुई होती है बुक्स, उसमें जो मेन हमारा कैरेक्टर है लीज़ा या तारा, उनके नाम चेंज हो सकते हैं, बट स्टोरी सेम है, questionanswer सेम है, right wrong fillintheblanks जो भी चीज़ें आएंगी, जो बेस है स्टोरी का वो सेम ही है। सो, जब भी आप worksheet करवा रहे हैं बच्चों को तो सबसे पहले आपको उसके अंदर जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स होते हैं या फिर आप बोल सकते हैं कि न्यू वर्ड्स जो होते हैं वो बच्चों को ज़रूर याद करवाने हैं। सो फर्स्ट आप जो बच्चों को याद कर सकते हैं, लिटिल, लिटिल मीन्स छोटा, कैरिंग, कैरिंग मीन्स उन्होंने पकड़ रखा था या उन्होंने उसको कैरी किया हुआ था, उसको उठाया हुआ था। फॉरेस्ट मीन्स होता है जंगल, प्लीज्ड मीन्स होता है, प्लीज्ड मीन्स बहुत खुश हो जाना किसी से ना, मतलब बहुत ज़्यादा खुश हो जाना। समथिंग मतलब कुछ, नेबर्स मतलब पड़ोसी जो हमारे आसपास रहते हैं। हंग्री मीन्स भूखा, पॉरिज मतलब दलिया, मीठा दलिया जो होता है उसको हम बोलते हैं पॉरिज। रिमेंबर मीन्स होता है याद करना या याद रखना। शॉक्ड मतलब अचानक से, जैसे किसी भी चीज़ को हम देखते हैं तो हम शॉक्ड रह जाते हैं, आश्चर्यचकित हम इसको बोल सकते हैं हिंदी में। नेक्स्ट है इसमें फॉरगॉट यानी कि भूल जाना, क्विकली मीन्स जल्दी से, ठीक है। ये वाले जो वर्ड्स हैं आप बच्चों को इनको ज़रूर याद करवाइए क्योंकि क्वेश्चन के अंदर questionanswers जब होते हैं तो ये इस तरीके के वर्ड्स ज़रूर आते हैं। नेक्स्ट जो आप बच्चों को करवाएंगे एक्सरसाइज के अंदर वो है tick right the correct option. ये भी करवाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आजकल जो भी स्कूल में पैटर्न चल रहा है ऑनलाइन क्लासेस का, उसमें मोस्टली ऑप्शनल जो है आंसर्स भी आते हैं कि बच्चों को टिक करना होता है। इस तरीके से भी आप उसको रेडी करवा सकते हैं। सो, हमारे जो कैरेक्टर है इसमें उसका नाम क्या है, लीज़ा। बहुत सारी जो बुक्स हैं वो अलग-अलग स्कूल्स में अलग-अलग नाम से जो है उसमें नाम चेंज कर दिया जाता है हमारे मेन कैरेक्टर का। जैसे कि इसमें है लीज़ा, जिस जो मैंने questionanswer बनाया है जिस बुक से, आ, बहुत सारी बुक्स के अंदर उसमें जो मेन कैरेक्टर है उसका नाम तारा भी है, बट सेम पैटर्न रहेगा, पैटर्न, पैटर्न में कुछ भी अलग नहीं होने वाला है। फर्स्ट जो आप क्वेश्चन दोगे बच्चों को, हु वाज लीजा या who was Tara. So little girl थी वो या वो वुमन थी, कौन थी? She was a little girl. तो आप बच्चों से जो है लिटिल गर्ल पे टिक करवाएंगे या उनको आप खुद से समझाएंगे तो वो समझ लेंगे। आप अगर चाहते हैं तो मेरे चैप-, चैनल पे जाकर के इस चैप्टर को पूरा मैंने रीड करके समझाया हुआ, एक्सप्लेन किया हुआ है, आप वो भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देंगे, where did Lisa meet the old women. जो लीजा थी या जो तारा थी ओल्ड वुमेन से वो कहाँ पे मिली थी, मार्केट में और फॉरेस्ट में।
फॉरेस्ट में। ओके, तो आप फॉरेस्ट पे टिक करवाएंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन आप देखोगे बच्चों को वो होगा what did the old women give to Lisa. जो ओल्ड वुमेन थी उसने लीजा को क्या दिया था? उसने मनी दी थी या पॉट दिया था? उसने उसको पॉट दिया था। कौन सा पॉट था वो? Magic pot. नेक्स्ट है with whom did Lisa live. Lisa जो है किसके साथ रहती थी? ठीक है, मदर के साथ या फादर के साथ? Lisa lived with her mother. So हमारा आंसर जो हो जाएगा मदर हो जाएगा। इसी तरीके से जो है आप ये वाले क्वेश्चंस भी देंगे बच्चों को। What did themagicpot cook. जो मैजिक पॉट था वो क्या बनाता था? टी बनाता था यानी कि चाय बनाता था या पॉरेज? वो बनाता था पॉरेज यानी कि मीठा दलिया। नेक्स्ट और लास्ट जो ऑप्शन क्वेश्चन में है वो है who said do not cook pot, यानी कि कुक से, पॉट से किसने कहा था do not cook pot? Mother ने कहा था या ओल्ड वुमेन ने? सो इसमें आंसर हो जाएगा ओल्ड सॉरी मदर ने, क्योंकि जब भी हम चैप्टर को हम उसको रीड करते हैं तो लास्ट में हमें पता लगता है कि उसकी जो मदर होती हैं वो मैजिक वर्ड्स जो होते हैं कुक को स्टॉप करने के वो उसको भूल जाती हैं, तो वो बोलती हैं उससे डू नॉट कुक पॉट। ठीक है, नेक्स्ट जो आप बच्चों को देंगे मैच द करेक्ट वन। ये इस चैप्टर के अंदर से ही लिए हुए वर्ड्स हैं और इनको इनके मैच करते हुए वर्ड से हमें करेक्ट करना है, यानी कि मैच करना है उसको। जैसे कि ओल्ड डिशेज हो जाएगा no, bundle women, old women, तो आप जो है ओल्ड को सिंपली वुमेन से मैच करवा देंगे, लिटिल गर्ल से मैच करवाएंगे, मैजिक पॉट से मैच करवाएंगे, टेस्टी डिशेज, ओके जो पॉट था उसने टेस्टी डिशेज बनानी शुरू कर दी, heavy bundle, heavy bundle of sticks. ठीक है, इस तरीके से बच्चों ने अगर चैप्टर को पढ़ा हुआ है तो वो इजीली इसको कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। हाँ, आपको बच्चों को जो है स्पेलिंग ज़रूर लर्न करवानी है, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। नेक्स्ट जो आप बच्चों को देंगे गिव द oppositewords, यानी कि आपको चैप्टर से ही लिए हुए हैं ये, हमने अलग से बिल्कुल भी नहीं लिए, जो चैप्टर के अंदर जो वर्ड्स हैं उन्हीं को लिया हुआ है, क्योंकि उससे बच्चे क्या है सिंपली सीख जाते हैं, उनको नया कुछ भी नहीं लगता है। सो फर्स्ट वन जो आप दोगे बच्चों को ऑलवेज, ऑलवेज का हो जाएगा नेवर। ये worksheet रेडी करके दी है मैंने, इसीलिए मैं यहाँ पे आंसर लिख रही हूँ आपको। तो ऑलवेज का नेवर हो जाता है N E V E R never. Next है हैवी, हैवी मीन्स भारी, तो यहाँ पे हो जाएगा light, L I G H T light. Remember, okay remember, remember means याद रखना है, और याद रखने को हिंदी में आप अगर इसका ऑपोजिट करोगे तो भूल जाने, यानी कि forgot, F O R G O T forgot. Next है स्टॉप, स्टॉप मीन्स किसी चीज़ को रोक देना, तो इसका हो जाएगा start, S T A R T start. Fifth है इसमें पुअर, पुअर मीन्स गरीब। गरीब कौन था इस हमारी कहानी के अंदर? जो लिटिल गर्ल थी वो बहुत गरीब थी। सो पुअर का ऑपोजिट क्या हो जाएगा?
Rich, R I C H. ठीक है, आप इस तरीके से जो है बच्चों को लिखने के लिए दे सकते हैं। आप यहाँ पे ऐसे डैश बना करके दे सकते हैं, सिंपली बच्चे को लिख आ, आ जाएगा लिखना। और नहीं तो आप अगर चाहते हैं तो आप इन्हीं के जो मैंने oppositewords बताए हैं उनको इस साइड लिखिए स्क्रम्बल करके, और फिर बच्चे से बोलिए मैच करने को, तो वो उस तरीके से भी ईजिली उसको कर देगा। नेक्स्ट जो आप बच्चे को देंगे करने के लिए वो होगा fillintheblanks. इसी चैप्टर की है themagicpot cooked many tasty dash for them. ठीक है, हमने अभी एक्सरसाइज में ही पढ़ा था, तो उसने क्या बनाया था, themagicpot cooked many tasty dishes, D I S H E S. ठीक है, डिशेस की स्पेलिंग है ये, फॉर देम। नेक्स्ट है the porridge filled the dash. जो पॉरेज था वो सारे में कहाँ फैल गया था? जब लीजा फॉरेस्ट से घूल खेल करके आती है तो वो जो पॉरेज था वो सारे में कहाँ फैला हुआ था? Street, S T R double E T, street. ठीक है, नेक्स्ट है Lisa, Lisa thanked the old woman for themagicpot. Magic pot जो ओल्ड वुमन ने दिया था उससे लीजा बहुत खुश हो गई थी, बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गई थी। नेक्स्ट जो आप बच्चों को देंगे वो होगा the old woman was very dash with Lisa. जो ओल्ड वुमन थी वो क्या थी लीजा से? बहुत ज़्यादा pleased, P L E A S E D, P L E A S E D, pleased. ठीक है, तो आप जो है बच्चों को ये लिखवा सकते हैं, नहीं तो आप चाहते हैं तो आप भी लिख सकते हैं इनको। लीजा से वो बहुत ज़्यादा खुश थी। और आप जो है कुछ आंसर्स बच्चों को लिखने के लिए देंगे तो उसमें जो क्वेश्चन हो सकते हैं वो हो सकते हैं where did Lisa live. Lisa जो है वो कहाँ रहती थी? Lisa lived with her mother near a forest. हमारा आंसर हो जाएगा Lisa lived with her mother near a forest. ठीक है, नेक्स्ट जो है what did the old woman carry. जो ओल्ड वुमेन थी उसने क्या कैरी किया हुआ था? तो आप जो है आधा हमारा आंसर इसी में जाएगा, the old woman carried a heavy bundle of sticks. ठीक है, इसी में जाएगा the old woman carried a heavy bundle of sticks. ठीक है, आप इस तरीके से बच्चों को आंसर लिखने के लिए दे सकते हैं। नेक्स्ट जो आंसर है और लास्ट है ये हमारा who come to Lisa's house. Lisa के घर पे जो है कौन आया था? सो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा एन ओल्ड मैन। एन क्यों लगा रहे हैं हम? क्योंकि उसमें ओल्ड है और ओल्ड क्या है हमारा वॉवेल है। जब हमारे वॉवेल्स होते हैं तो उसके सामने हम एन यूज करते हैं। So an old man come to Lisa's house. सिर्फ हमारा हु इसमें से हट जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा an old, sorry an old man. ठीक है, कम टू लीजा's हाउस। इस तरीके से जो आप इस चैप्टर की worksheet बच्चों को बना के दे सकते हैं। और भी चैप्टर के अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। ये कैसा लगा वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.